तो बहीं तुम्हारे रिजल्ट pro को लेखर के बहुती बहुतीबदा नइस बहुत बहुता दमाका अपडेट मैं तुमको देने वाला हूb CB c के तरफ से रिजल्ड नोटीस जारी होग्या है क्या है यह रिजल नोटिस जो कि अभी अभी जा रही हुआ है बहुत इंटर्नल चीजे जो कि हर कोई तुम्हें बिल्कुल नहीं बताने वाला मैं तुम्हें बता पाता हूं कई सारी चीजें जो दूसरे नहीं बता पाता है लोगों से मिलना पड़ता है सेंकडो बड़े-बड़े प्रिंसिपल्स एड्मिन जो होते हैं उनके साथ में तुम्हारा उटना बैटना होता है तो उसका बहुत बड़ा एक प्रॉफिट होता है कि हमें बहुत सारी चीजें अपडेट मिल जाती है तो वह क्या है मैं बताऊं को मेरा फोकस है मैं 9 10 11 12 में जो भी बच्चे हैं उन सभी को गाइड करो तो तुम भी तो 10 से 11 चले गए 12 वाले बच्चे 12 से आगे निकल जाओगे लेकिन साथ जोड़े रहोगे 11 वाले बच्चे 12 आगे तो मतलब मैं तुमसे जोड़ा वाँ यार कहीं नहीं गया मैं तुम 25 बोड का लेक छोड़ करके लेकिन अभी से कुछ 2 गंटा पहले मेरे पास में एक बहुत ही सीनियर बहुत ही बड़े स्कूल के सीनियर जो एडमिन है प्रिंसिपल है उनसे मेरा बाचीत हुआ तो उन्होंने कहा कि सर इस बार भी मतलब कई स्कूलों ने गरबड कर दिया मैं तो उन्होंने कुछ बाते बताई वो बाते में बताता हूं लेकिन रिजल्ट बहुत शांदार हो रहा है यह मैं तुमको अभी बताना चाहता हूं और यहां पे मैं को चीजे तुमको देखाना भी चाहता हूं देखो यार वैसे मैं तुमको कॉपी चेकिंग को लेकर कि बोड इग्जामिनेशन बाइ नेक्स्ट वीक मतलब अगले सब्ता तक किसी भी हालत में फिनिश किया ही जाएगा हर हालत में और भरबड़ी भी है भाई इलेक्शन सब मतलब शुरू ही हो गए समझो ते के महा परव शुरू हो गया एलेक्शन को महा परव कहा जाता है तो वह शुरू हो गया हम भी इसमें पाटिस्पिट करेंगे तुम में असे जो भी 18 o लेकिन अब जो मैं पताना चाहता हूं उसको ध्यान से सुनो रिजल्ट अभी तक मेरी जानकरी के नुसार बहुत शांदार है कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है वही बच्चे फस रहें जिन्होंने कॉपी खाली छोड़ा जैसे कि तुम्हें पता है न कुछ एक महीना पहले मैंने तुमको एक वीडियो बना के दिया था कि जिस दिन मैं बहुत गुस्सा था कि यार खुद मेरे कॉपी के अंदर में मुझे मतब उसम इवालुएशन सेंटर्स के उनको सौपा जाता है तो जमा हो गया तो भाई अभी वही बच्चे फसनेंगे बात बाकि कोई नहीं फसने वाला रिजल्ट काफी शांदर आएगा लेकिन यहां पे एक चीज जो आज सुभा बात हुआ मेरा सीनियर जो जिनकी मैं बात कर रहा ह उनका कहना था कि सर एक गरबड़ी है इस बार भी स्कूलों ने मतलब सीबसी को फसा दिया तो मैंने का सीबसी को फसा दिया मतलब क्या फसा दिया तो उनका कहना था कि सर क्या हा जाए मतलब आपको तो पता है कि हर साल कुछ स्कूल वाले ऐसे होते हैं जो कुछ ना कुछ ग सारीYU स्थारा, परबम दिख रहे हैं, और CBC, इंटर्नल मुलके हैं अगिरा की अप सब्सक्राइब घार सुप nobody होती चीह बात कुछ भूए करूंगा, कि यह तो कॉइत रॉंग है, शुक्तने टोश्टलूट सवाल फ्यूचर का है तो बादा की सब ठीक है लेकिन सीबसी ने ये रिजल्ट नोटिस जारी किया है और अब ही मैं एक और बात बता दूँ कि आज रिजल्ट डेट के बारे में मैं कोई अनाउंस्मेंट नहीं करूंगा अभी आज लेट इवनिंग कहलो या रात कहलो 10-10 बज़े तक मेरे पास में कोच एक अपडेट आने वाला है और वो अपडेट तुम्हारे रिजल्ट डेट को लेकर के होगा तो मैं कल सुभा 10-11 बज़े के बीच में या उससे पहले एक वीडियो डालूँगा मैं नॉर्मली मैं सुभे वीडियो नहीं डालता हूं तुम्हें भी पता है लेकिन कल मैं डालूँगा और वो वीडियो तुम जरूर देखना ठीक है बहुत important update उसमें अंदर मिल जाएगा तो I hope कि तुमको clarity मिल गई होगी and I hope कि इन ये जो schools अना ये अपने गरबड़ियां बंद करें और result सही से चढ़ाए marks uploading में गरबड़ी पकड़ी है सिबसी ने अभी तुमको पता होगा सिबसी के website पे जाके देखोगे यहाँ पे जाके देखोगे तो सिबसी ने बहुत सारे schools को downgrade भी किया है मतलब schools अपनी गलती करने से जो है न वो बाज नहीं आते हैं ये सबसे बड़ा issue है ठीक है? ये देखो मैं भी तुमको दिखा दे रहा हूँ कि मतलब सिबसी action कैसे लेती है पूरे देश भर में कई schools को downgrade कर दिया गया है ठीक है? ये website खुलने में थोड़ा सा time लग रहा है issue हो रहा है अरे तुम लोग खुद भी देख सकते हो वैसे ठीक है? पता निक क्यों time लग रहा है net issue है I think देखते हैं देखते हैं देखते हैं ये देखो press release CBC ने जारी किया है regarding list of disaffiliated and downgraded schools 27 March को काफी schools को downgrade कर दिया गया इसी वजह से बहुत सारे गड़ियों के वजह से ठीक है? तो तुम्हारा result सबकुछ अच्छाने वाला है खुश हो जाओ वीडियो को जल्दी से लाइक करो शेर करो और कल सुभाय का वेट जरू करना मिलते हैं नेक्स वोडियो में और 2025 के लिए तुम्हें मुझे सपोर्ट करना है लिख दो सपोर्ट करेंगे सर अभी के लिए बसेता है मिलते हैं नेक्स वोडियो में जैहिंद वद्यमात्रव